मौ जिले के रतनपुर ब्लॉब के अंतरगत पहसा ग्राम सभा में स्वच भारत स्वच मिशन की उन रही धच्चिया सामुदाइक शौचाले बना शोपीस चार साल बीट जाने के बाद भी नहीं खुला शौचाले शिकायत के बाद भी जिम्मेदार अरण जान केवल ग्राम पंचायत अधिकारी के काज़ में ही खुलता है शौचाले अप मौ जिले के रतनपुरा ब्लॉब के अंतरगत पहसा ग्राम सभा सामुदाइक शौचाले अप एक ओर जहां स्वचता को लेकर पीम वसीम गंभीर है शौचाले के निर्मान पर रुपे पानी की तरह बहा रहे है वही जिम्मेदारों की मनमानी से सरकार की योजना सार्थक नहीं साबित हो रही है पहसा ग्राम पंचायत में बने सामुदाइक शौचाले अशोपिस बने हुए है जब ग्राम प्रधान से पूछा गया सामुदाइक शौचाले के बारे में तो ग्राम प्रधान ने बोले की सरकार हमें कोई बज़ट नहीं दे रही है इसलिए हम उसे चालू नहीं कर पा रहे हैं जब सामुधाइक शौचालय को लेकर ग्राम पन्चायत अधिकारी से पूछा गया तो ग्राम पन्चायत अधिकारी ने बोला कि पहसा ग्राम सभ units में सामुधाइक शौचालय चालू है और प्रतिदिन खुलता है और महिला समूव भी काम करती है हम भी कई बार मौके पर जाकर चेक किया है ग्राम पंचायत अधिकारी ने यह बात फोन से बताया ग्राम पंचायत अधिकारी से सवाल जवाब किया गया तो ग्राम पंचायत अधिकारी ने उसे शिकायत कर दीजिए वीडियो साहब या सीडियो साहब किसी से भी कर दीजिए हमें कोई फर्थ नहीं पड़ता कुछ समय तक जूट पर जूट बोलते गया ग्राम पंचायत अधिकारी जब उनका सही सवालों को लेकर जब आप पूछने लगे तो कहीं ना कहीं बचने लगे और कहें की जिससे शिकायत करना उनसे जाकर शिकायत करिए जो लिखना है जो करना है वह करिए आप स्वतंत्र है हमें कोई फर्थ नहीं पड़ता है कुछ समय बीच जाने के बाद दोबारा फोन करके ग्राम पंचायत अधिकारी बोले की आप हमें कुछ दिन का समय दे दीजे हम सामुदाइक शौचाले को चालू कर देंगे तो परधान जी को दू साल भी दिकर कुछ ना कहीं ना कहीं ना परधान कहले पर कहना परधान को आला के मलागे बोजट है ये ना तमकौरी का